हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh की number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 21 जून 2019 और ये हमारी एक सौ इक्यासीवीं क्लास है। 12 इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर चलते हैं। हाल ही में Madhya Pradesh के किस तैराक ने ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है? तो इसका सही ऑप्शन है दोस्तों अद्वैत पागे। हाल ही में अद्वैत पागे ने तैराकी में क्वालिफाई किया है Madhya Pradesh की ओर से और ये भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। दोस्तों पागे सिंगापुर तैराकी चैंपियनशिप में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाते हुए 2020 ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। ये Madhya Pradesh के स्विमर हैं। दोस्तों आपको इनके बारे में इतना जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप 2021 किस देश में खेला जाएगा? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड में महिला क्रिकेट वर्ल्ड कप 2021 खेला जाएगा। दोस्तों आपको बता दें 30 जनवरी 2021 को न्यूजीलैंड में आईसीसी क्रिकेट महिला विश्व कप की शुरुआत होगी। विश्व कप का यह 12वां सत्र होगा। इसमें कुल 31 मैच खेले जाएंगे और कुल 8 टीमें इसमें हिस्सा लेंगी। दोस्तों आपको बता दें मौजूदा रैंकिंग के लिहाज से ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, भारत, दक्षिण अफ्रीका जैसी टीमें सीधे क्वालिफाई करेंगी महिला विश्व कप के लिए। तो आपको इतना जरूर याद रखना है। दोस्तों अब बात आई है न्यूजीलैंड की, तो आपको मैप में न्यूजीलैंड के बारे में बता दें। मैप में ये जगह न्यूजीलैंड को दर्शाती है। दोस्तों न्यूजीलैंड की राजधानी की अगर हम बात करें तो यहाँ की राजधानी है वेलिंगटन और न्यूजीलैंड की मोनार्च हैं एलिजाबेथ द्वितीय। न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर हैं जैसिंडा आर्डर्न। दोस्तों वहीं बात करें अगर न्यूजीलैंड की करेंसी की, तो न्यूजीलैंड की करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर। तो इतना आपको न्यूजीलैंड के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का डीडी इंडिया चैनल किन देशों में देखा जाएगा? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है बांग्लादेश और साउथ कोरिया। बांग्लादेश और साउथ कोरिया में भारत का डीडी इंडिया चैनल देखा जाएगा। दोस्तों आपको बता दें केंद्र ने बांग्लादेश और दक्षिण कोरिया के साथ समझौता किया है। इसके तहत डीडी इंडिया चैनल इन देशों में मुफ्त में दिखाया जाएगा। बांग्लादेश में यह सरकारी चैनल वी टीवी वर्ल्ड पर दिखेगा। इसके बदले में दूरदर्शन पर बांग्लादेश का चैनल दिखाया जाएगा। ऐसा ही कुछ दक्षिण कोरिया के साथ भारत ने समझौता किया है। दोस्तों, अब बात आई है बांग्लादेश की, तो आपको मैप में बांग्लादेश के बारे में बता दें। मैप में ये जगह बांग्लादेश को दर्शाती है। बांग्लादेश की राजधानी है ढाका, करेंसी है टका। बांग्लादेश के राष्ट्रपति हैं अब्दुल हामिद और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। तो दोस्तों, इतना आपको बांग्लादेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिला फुटबॉल वर्ल्ड कप में हाल ही में किसने सबसे ज्यादा गोल किए हैं? तो दोस्तों, इसका सही ऑप्शन है मार्ता विएरा। मार्ता विएरा ने महिला फुटबॉल वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा गोल किए हैं। दोस्तों, आपको बता दें ये ब्राजील की रहने वाली है और इन्होंने हाल ही में महिला फुटबॉल वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा 17 गोल किए हैं। दोस्तों, एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है, ये पुरुष और महिलाओं में सबसे ऊपर हैं, यानी अभी तक 17 गोल किसी भी पुरुष प्लेयर ने नहीं किए हैं और न ही महिला प्लेयर ने किए हैं। मार्ता विएरा एकमात्र ऐसी खिलाड़ी हैं जिन्होंने वर्ल्ड कप में टोटल 17 गोल किए हैं। तो ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, आपको इतना जरूर याद रखना है और ये ब्राजील की रहने वाली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला डिजिटल गार्डन किस राज्य में तैयार किया जाएगा? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है केरल। केरल में देश का पहला डिजिटल गार्डन तैयार किया जा रहा है। दोस्तों आपको बता दें 21 एकड़ में फैले इस गार्डन में 126 प्रजातियों के पेड़ की पहचान कराई जाएगी, जिसमें क्यूआर कोड दिया जाएगा। आप मोबाइल स्कैन करते ही इस पेड़ के बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो आपको याद रखना है, देश का पहला डिजिटल गार्डन केरल में तैयार किया जा रहा है। दोस्तों अब बात आई है केरल की, तो आपको मैप में केरल के बारे में बता दें। मैप में ये जगह केरल को दर्शाती है। केरल की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर हैं पी सदाशिवम। केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनराई विजयन और केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। तो दोस्तों इतना आपको केरल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में प्रॉपर्टी की गाइडलाइन दर कितने प्रतिशत घटाई गई है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है 20 प्रतिशत। Madhya Pradesh में प्रॉपर्टी गाइडलाइन की दर 20 प्रतिशत घटाई गई है। साथ ही दोस्तों हाल ही में रजिस्ट्री शुल्क में 2.2 प्रतिशत की वृद्धि की गई है। रियल एस्टेट कारोबार में तेजी लाने के लिए Madhya Pradesh सरकार द्वारा ये दो बड़े फैसले लिए गए हैं हाल ही में कैबिनेट की मीटिंग में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
हाल ही में राष्ट्रीय व्हीलचेयर बास्केटबॉल प्रतियोगिता का शुभारंभ कब किया जाएगा? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है 23 जून। 23 जून को राष्ट्रीय व्हीलचेयर बास्केटबॉल प्रतियोगिता का शुभारंभ किया जाएगा। दोस्तों चंडीगढ़ के मोहाली में देश की छठवीं राष्ट्रीय व्हीलचेयर बास्केटबॉल चैंपियनशिप का आयोजन तीस तेईस जून से 29 जून के बीच किया जाएगा। दोस्तों खास बात यह है कि इस चैंपियनशिप में madhya pradesh के टीकमगढ़ से पाँच दिव्यांग खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं और ये यहाँ madhya pradesh team का प्रतिनिधित्व करेंगे। दोस्तों आपको ये एक इम्पोर्टेंट फैक्ट जरूर याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में कब विश्व प्रवासी दिवस मनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है 20 जून। हाल ही में 20 जून को विश्व प्रवासी दिवस मनाया गया है। दोस्तों इस दिवस पर यूएन द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है, जहाँ आपको बता दें दुनिया में 108 में से एक व्यक्ति विस्थापित किया जा रहा है। ऐसी रिपोर्ट हाल ही में यूएन द्वारा जारी की गई है। 2018 में 1.36 लाख लोगों ने अपना घर छोड़ा है। वहीं अगर बात करें 2017 की, तो इसी रिपोर्ट के अनुसार 2017 में 23 लाख ज्यादा लोगों ने घर छोड़ा था। दोस्तों सबसे ज्यादा सर्वाधिक जो देश छोड़ने वाले व्यक्ति हैं वह सीरिया, अफगानिस्तान और सूडान के हैं और सबसे ज्यादा जो शरणार्थी आए हैं वह तुर्की, पाकिस्तान और युगांडा में आए हैं। तो इस रिपोर्ट के बारे में आपको जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सी कंपनी ने क्रिप्टो करेंसी की घोषणा की है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है फेसबुक। हाल ही में फेसबुक ने क्रिप्टो करेंसी की घोषणा की है। दोस्तों आपको बता दें फेसबुक ने हाल ही में लिब्रा नामक क्रिप्टो करेंसी की घोषणा की है। इसे औपचारिक रूप से 2020 में लॉन्च किया जाएगा। दोस्तों आपको बता दें ये क्रिप्टो करेंसी क्या होती है इसके बारे में, तो क्रिप्टो करेंसी एक प्रकार की डिजिटल मुद्रा है। यह मुद्रा भौतिक रूप से उपलब्ध नहीं होती है, यानी दोस्तों यह ऐसे सिक्के जैसे या नोटों में उपलब्ध नहीं होती है। इसका उपयोग डिजिटल लेन देन में किया जाता है। दोस्तों अब बात करें वहीं फेसबुक की, तो आपको बता दें फेसबुक की स्थापना 4 फरवरी 2004 में की गई थी। इसके संस्थापक मार्क जकरबर्ग हैं। दोस्तों फेसबुक का मुख्यालय कैलिफोर्निया में स्थित है। तो आपको इतना फेसबुक के बारे में जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा आयोग भोपाल में स्थित है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ये सभी आयोग, राज्य बाल संरक्षण आयोग, madhyapradesh उपभोक्ता संरक्षण आयोग, madhyapradesh राज्य योजना आयोग और madhyapradesh रेल सेवा आयोग, ये चारों आयोग भोपाल में स्थित हैं। दोस्तों इसके अलावा अगर हम बात करें कुछ और आयोग की जो भोपाल में स्थित हैं, तो madhyapradesh पिछड़ा वर्ग आयोग भोपाल में स्थित है। madhyapradesh अनुसूचित जनजाति आयोग भी भोपाल में ही स्थित है। madhyapradesh अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग दोनों भोपाल में ही स्थित हैं। madhyapradesh अल्पसंख्यक आयोग और madhyapradesh महिला आयोग ये भी भोपाल में ही स्थित हैं। तो दोस्तों आपको इसके बारे में इतना एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है कि ये सभी आयोग भोपाल में स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, madhyapradesh विद्युत प्रदाय अधिनियम लागू कब किया गया था? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है 1948। 1948 में यानी 1948 में madhyapradesh विद्युत प्रदाय अधिनियम लागू किया गया था। एक्यूरेट डेट की अगर बात करें दोस्तों तो 10 सितंबर 1948 को विद्युत प्रदाय अधिनियम madhyapradesh में लागू किया गया था। वहीं अगर दोस्तों बात करें madhyapradesh विद्युत मंडल के गठन की तो 1 दिसंबर 1950 को madhyapradesh विद्युत मंडल की स्थापना की गई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। केंद्र सरकार द्वारा अक्षय ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए madhyapradesh के किन शहरों को सौर शहर कार्यक्रम में जोड़ा गया है? तो इसका सही ऑप्शन दोस्तों ये चारों हैं, इंदौर, ग्वालियर, भोपाल और रीवा। इन चारों शहरों को केंद्र द्वारा अक्षय ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए madhyapradesh में सौर शहर कार्यक्रम में जोड़ा गया है। दोस्तों आपको बता दें, केंद्र के नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा 60 शहरों में यह कार्यक्रम प्रस्तुत किया गया था, जिसमें madhyapradesh के ये चारों शहर भी शामिल किए गए हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था, जबलपुर शहर को madhyapradesh में क्या कहा जाता है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है madhyapradesh की संस्कार राजधानी। madhyapradesh की संस्कार राजधानी के नाम से जबलपुर को जाना जाता है। madhyapradesh की संस्कृति राजधानी के नाम से इंदौर उज्जैन को, madhyapradesh की खेल राजधानी के नाम से इंदौर को और madhyapradesh की ऊर्जा राजधानी के नाम से सिंगरौली को जाना जाता है। दोस्तों अगर बात करें क्वेश्चन ऑफ द डे की, तो आज का क्वेश्चन है madhyapradesh का सबसे छोटा अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके का इंतजार करेंगे।
तो दोस्तों आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर madhya pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक नमस्कार, हैव अ नाइस डे।